नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Yojana online 4u पर। दोस्तों, अगर आप भी एक जनधन खाता धारक हैं या फिर आपने अभी तक जनधन खाता नहीं खुलवाया है तो इस वीडियो को देखने के बाद दोस्तों आप तुरंत अपना जनधन खाता खुलवाने के लिए तैयार हो जाएंगे, क्योंकि सरकार द्वारा बड़ी घोषणा कर दी गई है। जैसे कि आप सभी जानते हैं, कोरोना महामारी के वक्त सरकार द्वारा जनधन खातों में पाँच पाँच सौ रुपये ट्रांसफ़र किए गए थे। तो वहीं दोस्तों एक बार फिर से सरकार पाँच पाँच सौ रुपये जनधन खातों में देने जा रही है। दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि किन किन व्यक्तियों को यह लाभ मिलने वाला है। दोस्तों जिन व्यक्तियों ने जनधन खाता खुलवाया हुआ है उन सभी को तो यह लाभ नहीं मिलेगा, तो फिर किन किन व्यक्तियों को यह लाभ मिलेगा उसके बारे में मैं आपको यहाँ पर डिटेल वाइज जानकारी देने वाला हूँ। दोस्तों इस वीडियो को पूरा वॉच करिएगा तभी आप जान पाएंगे। और मैं एक बात और आपको बता दूं, यह कोई फेक जानकारी नहीं है, यह केवल और केवल रियल और सही जानकारी है। दोस्तों इस वीडियो पर वॉच करिएगा, कौन से दस्तावेज आपको बनवाने होंगे जिससे कि आपको पाँच पाँच सौ रुपये अकाउंट में मिल सके, उसके बारे में भी मैं आपको यहाँ पर डिटेल वाइज जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे निवेदन यही रहेगा कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए, और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। दोस्तों तो दोस्तों यहाँ पर जानकारी दी गई है, मैं आपको बता दूं, अगर आपने भी अभी तक जनधन खाता नहीं खुलवाया है तो जल्द से जल्द अपना जनधन खाता खुलवा लीजिएगा, क्योंकि सरकार द्वारा एक बार फिर से जनधन खाता धारकों के लिए बड़ी सौगात देने जा रही है। बड़ी सौगात जनधन खाता धारकों के लिए दोस्तों दी गई है। अब मैं आपको बता दूं कि जनधन योजना के अंतर्गत आप और भी कई बड़े लाभ ले सकते हैं। वह कौन से बड़े लाभ है उसके बारे में भी आपको बताऊंगा। यानी कि आपको पाँच पाँच सौ रुपये तो हर महीने दिए ही जाएंगे, लेकिन उससे भी अलग आप कई बड़ी सुविधाएं प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो यहाँ पर आगे बढ़ाते हैं। प्रधानमंत्री जनधन योजना के अंतर्गत दोस्तों जीरो बैलेंस पर आप अपना खाता खुलवा सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों अब तक इकतालीस करोड़ के पार जनधन खाते खुलवा चुके हैं और इसके तहत खोले गए जनधन खाता धारकों में खाता धारकों की दोस्तों जो प्रक्रिया है वह आगे और भी बढ़ रही है, यानी कि और भी व्यक्ति जनधन खाता खुलवा रहे हैं, क्योंकि सरकार द्वारा और भी कई प्रकार के लाभ इस जनधन खाता धारकों को दिए जाते हैं। और दोस्तों, महामारी के वक्त, आपदा के वक्त सरकार द्वारा यह लाभ देती है। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं कि आप जनधन योजना के अंतर्गत क्या-क्या लाभ उठा सकते हैं। उसके बाद हम आपको बताएंगे कि आपको कब से यह पैसा मिलना शुरू होगा और किन-किन जनधन खाता धारकों के अकाउंट में प्रति माह आप पाँच पाँच सौ रुपये आएंगे। तो दोस्तों दोस्तों यहाँ पर जो सुविधाएं हैं वह क्या-क्या दी जाएगी वह आप यहाँ पर देख सकते हैं। अगर आपके पास दोस्तों जनधन खाता है और बैलेंस नहीं है तब भी आप अपने जनधन खाते से दस हज़ार रुपये तक निकलवा सकते हैं। इसके अलावा रुपये डेबिट कार्ड की सुविधा दी जाती है और दोस्तों इससे जिससे कि आप पैसे निकलवा सकते हैं, खरीदारी भी कर सकते हैं। साथ दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ द्वारा दूसरा anupurak budget पारित कर दिया है। अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि यह पैसा आपको कब से मिलेगा और कितना पैसा मिलेगा, मैं आपको यहाँ पर विस्तारपूर्वक बताने जा रहा हूँ। दोस्तों मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी द्वारा दूसरा anupurak budget पारित कर दिया गया है, जिसमें दोस्तों काफ़ी लाभ यहाँ पर दिया जाएगा, लेकिन गरीब व्यक्तियों के लिए यहाँ पर चार हज़ार करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है, जिसको प्रति माह पाँच पाँच सौ रुपये दिए जाएंगे। जितने भी असंगठित क्षेत्र के व्यक्ति हैं उनको प्रति व्यक्ति को चार हज़ार रुपये दिए जाएंगे। अब जो चार हज़ार रुपये आपको मिलेंगे वह किस प्रकार से मिलेंगे वह भी दोस्तों मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। यह चार हज़ार रुपये दोस्तों आपको चार किस्तों में दिए जाएंगे। ये दोस्तों चार किस्तों में आपको यहाँ पर मिलने वाले हैं। प्रति माह आपको पाँच पाँच सौ रुपये दिए जाएंगे। प्रति माह आपको पाँच पाँच सौ रुपये दिए जाएंगे और सीधे अकाउंट में यह पैसा आपके ट्रांसफ़र होने वाला है। अब दोस्तों यह पैसा तो जनधन खातों में आएगा, लेकिन वह व्यक्ति कौन-कौन होंगे जिनके अकाउंट में यह पैसा आएगा? तो दोस्तों जिसने भी e sharm kard बनवाया हुआ है, जी दोस्तों ध्यान से सुनिएगा, जिसने भी e sharm kard बनवाया हुआ है वही इसका लाभ ले सकते हैं, क्योंकि असंगठित क्षेत्र में रहने वाले व्यक्तियों का e sharm kard बनना चाहिए, तभी वह इस लाभ के योग्य हैं। अब दोस्तों आप e sharm kard कैसे बनवा सकते हैं अगर आप जानना चाहते हैं तो वीडियो में कमेंट करिएगा, कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट करिएगा दोस्तों, आपको लाभ भी मिलेगा। और दोस्तों किस प्रकार से आपको e sharm kard बनवाना है उसके बारे में भी आपको डिटेल वाइज जानकारी दे दी जाएगी। अब दोस्तों बात करते हैं कि आप jandhan khata कैसे खुलवा सकते हैं। jandhan khata खुलवाने के लिए आपको किन किन दस्तावेजों की ज़रूरत होगी। तो दोस्तों jandhan khata खुलवाने के लिए आपके पास Aadhaar card, passport, driving licence समेत दोस्तों कस्टमर और आपकी जो अकाउंट का है वह केवाईसी होनी चाहिए, यानी कि पूरा संपूर्ण रूप से आपका जो अकाउंट है वह खुलना चाहिए। आपके पास जो दस्तावेज है, आधार कार्ड कंपलसरी है या फिर पासपोर्ट आपके पास हो सकता है, ड्राइवर लाइसेंस, अगर इन तीनों चीज़ों में से आपके पास एक दस्तावेज है तो आप आसानी से इसके लिए दोस्तों अप्लाई कर सकते हैं, जनधन खाता आप खुलवा सकते हैं। मैं दोस्तों अगर आपके पास दस्तावेज भी नहीं है तब भी आप जनधन खाता खुलवा सकते हैं। यहाँ पर बताया गया कि आपको स्मॉल अकाउंट खुलवाना होगा अगर आपके पास कोई भी दस्तावेज नहीं है तो। ठीक है दोस्तों, इसमें आपको सेल्फ अटेस्टेड यानी कि फोटोग्राफ के जरिए आपको बैंक अधिकारी के सामने अपने हस्ताक्षर करने होते हैं। उसके उपरांत दोस्तों जनधन खाता खुलवाने के लिए आपको किसी भी तरह का फीस चार्ज नहीं होगा और नहीं आपको एक भी रुपया देना का देना होगा और एक भी दस्तावेज अगर आपके पास नहीं है तब भी आप जनधन खाता ओपन करवा सकते हैं, खुलवा सकते हैं। दोस्तों जनधन खाता खुलवाने के लिए 10 साल, जी दोस्तों 10 साल से कम अगर आपके पास बच्चा है उसका भी आप अकाउंट खुलवा सकते हैं। और दोस्तों आपकी चाहे जो भी उम्र है आप जनधन खाता खुलवा सकते हैं और प्रति माह उसमें लाभ ले सकते हैं। और भी कई बड़े लाभ है दोस्तों, दुर्घटना बीमा वगैरह भी इसमें दिए जाते हैं। तो अगर आपने नहीं खुलवाया है जनधन खाता तो आप जल्द से जल्द खुलवा दीजिएगा। दोस्तों दिसंबर माह से ही यह लाभ आपको मिलना शुरू हो जाएगा। दिसंबर माह से ही आपको यह लाभ मिलना शुरू हो जाएगा। प्रति माह आपको पाँच पाँच सौ रुपये दिए जाएंगे। तो दोस्तों ये थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। आपको जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताइएगा। और निवेदन करते हैं कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा दोस्तों, बेल आइकन को प्रेस करिएगा। इस चैनल के माध्यम से दोस्तों आपको योजनाओं से रिलेटेड और भर्ती से रिलेटेड जानकारी सही समय पर सटीक जानकारी दी जाती है। तो हम मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।